नमस्कार, आप देख रहे हैं हमारा खास शो एमपी का रण और मैं हूं आपके साथ Saima. First impression is the last impression, ये हम सभी को बचपन में ही सिखाया गया था, लेकिन अब इसका मतलब आप Madhya Pradesh के सीएम को देखकर बखूबी समझ सकते हैं, जिन्होंने Madhya Pradesh की कमान संभालते ही ऐसा धमाका कर दिया है जिससे अपराधियों की और विपक्षी पार्टी कांग्रेस की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। एमपी के नए सीएम ने सत्ता पर काबिज होते ही अपना रुख बिल्कुल साफ कर दिया है कि किसी भी तरह से Madhya Pradesh में शांति को भंग करने वालों को बख्शा नहीं जाएगा। एमपी में शिव का राज खत्म हो चुका है और मोहन की बारी है, जिन्होंने अपने पहले कदम से ही खलबली मचा दी है और सियासी गलियारों में चर्चाओं का बाजार भी गर्म कर दिया है। Madhya Pradesh के सीएम का अंदाज देखकर अब वहां की जनता भी बिल्कुल टेंशन फ्री हो गई है कि अब अपराधियों की बोलती बंद करने वाला सीएम उनके प्रदेश में आ चुका है। क्या है वो एक्शन जिसकी वजह से पूरा प्रदेश नए सीएम का दीवाना हो गया है? हमारे खास शो में आपको सब कुछ विस्तार से एक एक करके बताते हैं। दरअसल Madhya Pradesh में मुख्यमंत्री बनते ही नए सीएम Mohan Yadav पूरी तरह से एक्शन मोड में आ चुके हैं। जो पहला एक्शन उन्होंने लिया है उसके बाद अपराधियों की बोलती बंद हो गई है। MP सीएम के एक्शन से अपराधियों में खौफ। Madhya Pradesh के नए सीएम Mohan Yadav ने जैसे ही सीएम की कुर्सी संभाली तो ताबड़तोड़ एक्शन देखने को मिला है और उन्होंने 14 दिसंबर को Ujjain में महाकाल मंदिर के पास बिना इजाजत से चल रही मांस की 10 दुकानों को बंद करवाकर हड़कंप मचा दिया। इतना ही नहीं, सड़क किनारे बनी कुछ दुकानों को ध्वस्त भी करा दिया गया। यानी अब Madhya Pradesh में भी उत्तर प्रदेश की तरह से बुलडोजर की कार्रवाई देखने को मिलेगी और इसकी शुरुआत हो चुकी है। दरअसल ये पूरी कार्रवाई Nagjhiri इलाके में हुई है। इसके अलावा CM Yadav ने भाजपा कार्यकर्ता पर हमला करने वाले Farooq के घर पर भी बुलडोजर चलाने का आदेश दे दिया। सीएम का आदेश मिलते ही अफसर भी फौरन ही एक्टिव हो गए और उनके आदेश के बाद प्रशासन ने कड़ी कार्रवाई करते हुए भोपाल BJP भाजपा कार्यकर्ता की हथेली काटने वाले बदमाशों के घर पर बुलडोजर चला दिया। इस कार्रवाई से पूरे प्रदेश में सनसनी फैल गई है। दरअसल Mohan Yadav सरकार ने राष्ट्रीय सुरक्षा कानून के तहत आरोपितों पर यह कार्रवाई की, जो अपराधियों के लिए चेतावनी भी मानी जा रही है और हिदायत भी। जानकारी के मुताबिक भोपाल में BJP कार्यकर्ता देवेंद्र सिंह ठाकुर पर 5 दिसंबर को कुछ बदमाशों ने हमला कर दिया था। बदमाशों ने उनकी हथेली तक काट दी थी। इस हमले में भाजपा कार्यकर्ता गंभीर रूप से घायल हो गए थे। वरिष्ठ भाजपा नेता कैलाश विजयवर्गीय उनसे अस्पताल में मिलने भी पहुंचे थे और कड़ी कार्रवाई का भरोसा भी दिलाया था। इस मामले में Farooq राइन और उसके चार असलम, शाहरुख, बिलाल और समीर जो साथी हैं वो भी शामिल थे, जिन्हें पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है। और अब एमपी के नए सीएम ने बुलडोजर चलवाकर न्याय का रास्ता दिखा दिया है।
खुद मुख्यमंत्री ने दिए थे बुलडोजर एक्शन के आदेश।
दरअसल जैसे ही घटना की जानकारी मिली उसके बाद मुख्यमंत्री Mohan Yadav ने इस मामले की जांच के आदेश दिए थे। जांच में पता चला कि इस हमले को देवेंद्र के राजनीतिक विरोधियों ने अंजाम दिया था। मामले की गंभीरता को देखते हुए मुख्यमंत्री Mohan Yadav ने बदमाशों के घर पर बुलडोजर चलाने का सख्त आदेश दिया। बुलडोजर ने बदमाशों के घर को जमींदोज कर दिया। जानकारी के मुताबिक Farooq राइन का घर भोपाल की जनता कॉलोनी में था, जिसे प्रशासन ने ढहा दिया है। इस कार्रवाई से पूरे प्रदेश में खलबली मच गई है। लोगों का कहना है कि ये कार्रवाई अपराधियों को सख्त संदेश देती है। मुख्यमंत्री Mohan Yadav ने कहा है कि प्रदेश में कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए हर संभव कोशिश की जाएगी। उन्होंने ये भी कहा कि अपराधियों को किसी भी सूरत में बख्शा नहीं जाएगा।
मुख्यमंत्री बनते ही कड़े कदम उठा रहे Mohan Yadav.
दरअसल आपको बता दें कि मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के तुरंत बाद Mohan Yadav ने दो ऐसे बड़े फैसले लिए जो चर्चाओं का इस वक्त विषय बने हुए हैं। उन्होंने 13 दिसंबर को ही धार्मिक और सार्वजनिक स्थानों पर लाउड स्पीकर के उपयोग पर प्रतिबंध लगाने का आदेश दे दिया। इस आदेश के तहत धार्मिक स्थानों और सार्वजनिक जगहों पर लाउड स्पीकर का उपयोग केवल इजाजत के बाद ही किया जा सकेगा। Madhya Pradesh के मुख्यमंत्री पद की शपथ लेने के बाद अपने पहले बड़े फैसले के तहत इसका आदेश जारी किया गया। यही नहीं, खुले में मांस की बिक्री पर भी रोक लगाने का आदेश जारी कर दिया गया। CM Yadav ने कहा कि खुले में मांस की बिक्री पूरी तरह से अस्वीकार्य है। उन्होंने कहा कि आज यानी 13 दिसंबर को हमने पहली कैबिनेट बैठक में कई चर्चाएं की। हमने कैबिनेट बैठक में खुले में मांस की बिक्री का मुद्दा उठाया और इसके लिए नियम लाने का प्रस्ताव भी रखा है। अब सवाल है कि आखिर कौन से स्पीकरों पर बैन नहीं लगेगा, क्योंकि सभी स्पीकरों पर बैन नहीं लगाया गया है। दरअसल आपको बता दें कि Mohan Yadav सरकार के आदेश के बाद अनियमित और अनियंत्रित यानी जो ज्यादा तेज बजते हैं वो ध्वनि विस्तारक यंत्रों के उपयोग पर ही प्रतिबंध लागू होगा। नियमित और नियंत्रित यानी जो डेसिबल के मुताबिक लाउड स्पीकर चल रहे हैं उनके उपयोग पर कोई प्रतिबंध नहीं है।
इस तरह से जो लाउड स्पीकर कानून का पालन करते हुए संचालित किए जा रहे हैं, उन पर किसी भी तरीके की कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। इससे पहले आपको बता दें कि Ujjain दक्षिण से विधायक Mohan Yadav ने भोपाल में मुख्यमंत्री पद की अभी हाल ही में शपथ ली है। अट्ठावन साल के Mohan Yadav को लाल परेड मैदान में राज्यपाल मंगू भाई पटेल ने पद की शपथ दिलाई। राज्यपाल ने जगदीश देवड़ा मंदसौर के मल्हार से जो विधायक हैं और राजेंद्र शुक्ला रीवा से जो विधायक हैं, उनको उप मुख्यमंत्री पद की शपथ दिलाई थी।
उमा भारती ने की मोहन सरकार की तारीफ।
Madhya Pradesh में मोहन राज की शुरुआत हो चुकी है और ताबड़तोड़ एक्शन भी देखने को मिल रहा है। ऐसे में सीएम Mohan Yadav की तारीफों के पुल भी खूब बांधे जा रहे हैं। दरअसल Madhya Pradesh की पूर्व सीएम और BJP की फायर ब्रांड नेता मानी जाने वाली उमा भारती ने राज्य सरकार की तारीफ करते हुए सोशल मीडिया हैंडल एक्स पर लिखा है कि
Madhya Pradesh की नवनिर्वाचित सरकार के मुखिया श्री Mohan Yadav जी की कैबिनेट ने कल जो दो महत्वपूर्ण निर्णय लिए, खुले में मांस और अंडे की बिक्री पर सख्ती तथा धार्मिक स्थानों पर जोर से बजते हुए लाउड स्पीकर पर रोक, दोनों समस्याएं सामान्य जनजीवन के लिए बहुत बड़ी परेशानी थी। उन पर नियंत्रित प्रतिबंध लगाकर नई सरकार ने अपनी मानवीय संवेदनशीलता का परिचय दिया है। नए मुख्यमंत्री जी एवं उनकी कैबिनेट का अभिनंदन।
एक तरफ Madhya Pradesh में एक्शन जारी है तो वहीं दूसरी तरफ सरकार की तारीफ करने वालों की भी कमी नहीं है। Madhya Pradesh में खुले में मांस बेचने की समस्या को उमा भारती ने काफी गंभीर समस्या बताया और मोहन सरकार की तारीफ की। वैसे आपको बता दें कि मोहन सरकार में मांस पर दिए गए आदेश के पहले ही राजस्थान में BJP विधायक बाल मुकुंद ने इसी तरह का कारनामा किया था, लेकिन उल्टा वो मुसीबत में फंस गए थे। दरअसल राजस्थान में हुए विधानसभा चुनाव परिणाम आने के बाद दो बाबाओं का नाम सबसे ज्यादा सुर्खियों में रहा, आपने भी सुना होगा। एक तिजारा विधानसभा सीट से पहली बार विधायक बने बाबा बालकनाथ, जिनका नाम मुख्यमंत्री पद के लिए भी सामने आया था, हालांकि वो इस रेस से बाहर हो चुके हैं। दूसरे जयपुर के हवा महल सीट से विधायक स्वामी बाल मुकुंद आचार्य हैं, जो अपने विवादित हरकतों की वजह से सुर्खियों में रहे। चुनाव जीतते ही जयपुर में नॉनवेज बैन कराने की मांग करने और थाने में जाकर हंगामा काटने का वीडियो वायरल होने के बाद वो अचानक मशहूर हो गए, लेकिन अब वो बुरी तरह से फंसते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि एक दलित ने मारपीट करके उसकी जमीन पर कब्जा करने के कथित मामले में उनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करा दी है। दरअसल पीड़ित सूरजमल रैगर ने कोर्ट से इस्तगासे के जरिए करधनी मामले में बाल मुकुंद आचार्य और पुरुषोत्तम शर्मा के खिलाफ मामला दर्ज करवाया है। पीड़ित ने जमीन पर अवैध कब्जा करने का प्रयास और मारपीट करने का आरोप लगाया। शिकायत पर थाने में रिपोर्ट दर्ज नहीं की गई तो पीड़ित ने सीधा कोर्ट का दरवाजा खटखटाया।
न्यायालय की दखल के बाद करधनी थाने में 4 दिसंबर को मामला दर्ज किया गया। इस मामले की जांच एसीपी झोटवाड़ा सुरेंद्र सिंह रणावत को सौंप दी गई है। वहीं इस पूरे मामले पर विधायक बाल मुकुंद आचार्य ने कहा कि ये जमीन हमारी है, इस पर पड़ोसी अवैध कब्जा करना चाह रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि अब मामला दर्ज हो ही गया है तो साफ हो जाएगा कि आखिर सही कौन है और गलत कौन। जयपुर के करधनी थाने में दर्ज रिपोर्ट के मुताबिक पीताबास गांव के रहने वाले परिवादी सूरजमल रैगर ने बताया कि बीते 10 अगस्त 2023 को परिवादी अपने खेत में काम कर ही रहा था कि उसी वक्त बाल मुकुंद आचार्य उर्फ संजय शर्मा अपने पिता पुरुषोत्तम शर्मा के साथ कई लोगों के साथ उसके खेत पर आए। इसके बाद बाबा ने परिवादी की छाती पर लात मारी और जाति सूचक अपशब्द बोलते हुए हाथापाई पर उतर आए। पीड़ित ने यह भी बताया कि बाल मुकुंद आचार्य ने तब कहा कि तुमने हमारे खिलाफ जो रिपोर्ट करधनी थाने में दर्ज करवाई है उससे हमारा कुछ भी नहीं बिगड़ सकता और हमारी पहुंच बहुत ऊपर तक है। यही नहीं, परिवादी और उसके परिजनों को जान से मारने की धमकी भी दी थी, उसके साथ मारपीट भी की गई। वैसे आपको बता दें कि यहाँ पर यह भी जानना जरूरी है कि राजस्थान में चुनाव नतीजे आने के बाद बाल मुकुंद आचार्य अपने क्षेत्र में पहुंचे थे। वहां एक सरकारी अधिकारी को फोन पर चेतावनी भी दी थी कि सड़कों पर कोई भी नॉनवेज फूड नहीं बेचना चाहिए। यहां तक कि यह भी कह दिया कि शाम तक सभी गलियां साफ हो जानी चाहिए। उन्होंने लोगों के बीच अधिकारी को फोन लगाकर पूछा था कि रोड पर खुले में नॉनवेज बेच सकते हैं क्या, हाँ या नहीं में बोलो तो आप समर्थन कर रहे हो इसका। तुरंत प्रभाव से आप नॉनवेज के सभी ठेले जो रोड पर हैं और बनाकर बेच रहे हैं वो दिखने नहीं चाहिए। मैं शाम को आपसे रिपोर्ट लूंगा, मुझे नहीं मतलब है कि कौन अधिकारी है। बाल मुकुंद आचार्य इस चुनाव में आपको बता दें कि महज और महज 600 वोटों से जीतकर पहली बार विधायक बने हैं। हालांकि उनका वीडियो वायरल होने के बाद उन्होंने माफी भी मांगी थी, लेकिन Madhya Pradesh का मामला खुद मुख्यमंत्री से जुड़ा हुआ है। तो अब देखना होगा कि एमपी में आने वाले वक्त में क्या कुछ एक्शन देखने को मिलेगा। हमारे खास शो में फिलहाल के लिए इतना ही। बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए Capital TV के साथ। नमस्कार।